Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ छोटे छोटे स्टोरीज, paragraph ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारी new words सीखते हैं, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं। साथ ही जो भी ग्रामर दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी में आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो यस, आज हमारा टॉपिक होने वाला है Democratic राइट्स के ऊपर, यानी कि लोकतांत्रिक अधिकार के ऊपर। और इसमें जितनी भी हम वर्ड्स देखेंगे मोस्टली वो आपको पॉलिटिक्स से रिलेटेड जो हमारी वोकेबलरी होती है वो इसमें देखने को मिलेगी। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का और प्रेजेंट टेंस का जो मोस्टली हमारे जितने भी स्ट्रक्चर बनते हैं उनका यूज़ आपको इसमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। कुछ पास्ट के सेंटेंसेस रह सकते हैं, एक्टिव पैसिव वॉइस भी इसमें आपको बहुत देखने को मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसमें। Democracy is mainly a Greek word which means people and their rules. Here people have to select their own government as per the as per their choice. So पूरा सेंटेंस को हम कैसे रीड करेंगे? डेमोक्रेसी मीन्स होता है लोकतंत्र, is means है मेनली यानी कि मुख्य रूप से, अ ग्रीक वर्ड एक ग्रीक शब्द है, which means जिसका अर्थ होता है people and their rules. People means लोग एंड their rules यानी कि उनके नियम। इसका अर्थ होता है लोग और उनके नियम। Here people have to select, यहाँ पर पीपल यानी कि लोग, have to उन्हें करना है। प्रेजेंट के अंदर इसको हम यूज करते हैं जब भी हम बोलते हैं कोई भी काम करना है, ठीक है। Have to select लोगों को चुनना है। देयर ओन गवर्नमेंट, देयर मतलब उनकी ओन, सॉरी देयर उनकी अपनी गवर्नमेंट, उनकी अपनी सरकार को as per their choice, as per their choice यानी कि उनके चुनाव के अधिकार पर या उनके चुनाव के हिसाब से। तो पूरे सेंटेंस को सिंपली हम कैसे रीड करेंगे? लोकतंत्र मुख्य प्रकार से या मुख्य रूप से एक ग्रीक शब्द है जिसका मतलब है लोग और उनके नियम। यहाँ पर जो है क्या होता है कि लोग अपने आप या अपनी पसंद से अपनी सरकार का चुनाव करते हैं या उन्हें अपनी पसंद से अपनी सरकार का चुनाव करना है। सिंपली आई होप आपको इजीली समझ में आ गया होगा। Greece was the first democratic country in the world. Greece जो था वो फर्स्ट, पहला Democratic यानी कि लोकतांत्रिक देश था इन द वर्ल्ड, संसार में। ग्रीस संसार में पहला लोकतांत्रिक देश था। India is a democratic country. India भी जो है वो एक Democratic यानी कि लोकतांत्रिक देश है। भारत एक लोकतांत्रिक देश है। Where people select their government of their own choice. Where जहां पर पीपल सेलेक्ट, पीपल मीन्स लोग, सेलेक्ट मतलब चुनाव करते हैं, देयर ओन गवर्नमेंट उनकी अपनी सरकार का, ऑफ देयर ओन चॉइसेस यानी कि उनकी अपनी पसंद से, उनके अपने चुनाव से। चॉइस मतलब इच्छा या पसंद दोनों हम बोलते हैं और चुनने के लिए भी हम इसको यूज करते हैं, ठीक है। वो अपनी चॉइस से या अपनी पसंद से अपनी सरकार का चुनाव करते हैं।
People also have the rights, लोगों के पास में साथ ही अधिकार भी है। हैव का मतलब होता है मोस्ट ऑफ द टाइम होना, उनके पास में अधिकार भी है। टू डू करने का, the work of their choice, उनकी पसंद से या उनके चुनाव से उन्हें कार्य करने का अधिकार भी है। There are two type of democracy, यहाँ पर दो प्रकार के लोकतंत्र हैं, या फिर आप खाली बोल सकते हैं कि दो प्रकार के लोकतंत्र हैं, क्योंकि मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ देयर को हम एज अ डमी वर्ड भी यूज़ करते हैं जब हमारे सेंटेंस के लिए हमें प्रॉपर सब्जेक्ट समझ में नहीं आता है। ठीक है, वहाँ पर बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, जब हम grammar rules स्टार्ट करेंगे तब वहाँ पे इसको हम देखेंगे। Direct and representative and hybrid और, और सेमी डायरेक्ट डेमोक्रेसी। तो डायरेक्ट यानी कि प्रत्यक्ष, एंड रिप्रेजेंटेटिव और प्रतिनिधि, रिप्रेजेंटेटिव यानी कि जो प्रतिनिधि होते हैं, एंड हाइब्रिड, हाइब्रिड मीन्स क्या होता है, हाइब्रिड का मतलब होता है जिसे कि हम किसी भी चीज़ को संकर बोलते हैं ना, कि संकरी कोई भी चीज़ है वो, और या फिर सेमी डायरेक्ट अर्ध प्रत्यक्ष डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र। तो सिंपली यहाँ पर कि हमारे जो अधिकार होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, प्रत्यक्ष और प्रतिनिधिक और संकर या फिर अर्क, अर्ध प्रतिनिधिक लोकतंत्र, डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र। There are many decisions which are made under democracy. There are many decisions, many यानी कि बहुत से डिसीजन यानी कि निर्णय हैं, यहाँ पे बहुत से निर्णय हैं या फिर बहुत से निर्णय हैं विच आर मेड जिन्हें किया गया है। अंडर का मतलब होता है नीचे या फिर के तहत, जिन्हें डेमोक्रेसीज के तहत यानी कि लोकतंत्र के तहत जिन्हें बहुत सारे निर्णयों को लिया गया है। इस तरीके से सेंटेंस को हम बोलेंगे। ये हमारा क्या है, एक्टिव पैसिव वॉइस का पैसिव सेंटेंस है। ठीक है, people enjoy few rights, people means लोग, एंजॉय आनंद उठाते हैं या आनंद लेते हैं। ठीक है, फ्यू राइट्स, फ्यू मीन्स होता है कुछ, जब हम बोलते हैं किसी भी चीज़ के बारे में कि थोड़ी या बहुत ज़्यादा, उस हिसाब से हम फ्यू का यूज़ करते हैं जब भी हमारे पास में कोई भी चीज़ बहुत कम मात्रा में होती है। फ्यू राइट्स, लोग जो है कुछ, अ, अधिकारों का आनंद उठाते हैं, which are very essential for human being to be to live happily, which are very essential जो बहुत ज़्यादा आवश्यक हैं, फॉर ह्यूमन बीइंग किसी भी मनुष्य के लिए, टू लिव हैप्पीली खुशी से जीवन जीने के लिए, जो किसी भी व्यक्ति या मनुष्य के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक हैं। Our country has the largest democracy, our country हमारी जो देश है, हैज़ उसके पास है the largest democracy, largest mean सबसे बड़ी डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र, हमारे देश के पास सबसे बड़ा लोकतंत्र है। लार्जेस्ट वर्ड है यहाँ पर, वो क्या बता रहा है हमारा, कंपेरेटिव नाउन, ठीक है। इन अ डेमोक्रेसी, एक डेमोक्रेसी में each person has equal rights. Each person, each person ये कि हर एक व्यक्ति या फिर प्रत्येक व्यक्ति के पास हैज मीन्स है, इक्वल राइट समान अधिकार हैं। To fight for development, to fight यानी कि लड़ा, लड़ाई करने के लिए, फॉर डेवलपमेंट विकास के लिए लड़ाई करने के लिए हर व्यक्ति के पास में समान अधिकार है। अभी सेंटेंस को हम समझ भी सकते हैं, जैसे कि किसी भी व्यक्ति को यह है कि अपने लिए अपने आप को आगे बढ़ाना है तो उसके पास में समान अधिकार है, वो अपने लिए खुद के लिए वो फाइट कर सकता है, सेम उस वे में, ठीक है। आफ्टर द इंडिपेंडेंस, स्वतंत्रता के बाद इंडिया हैज अडॉप्टेड, इंडिया ने अपनाया है, एक्टिव पैसिव वॉइस है ये हमारा, याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। इंडिया ने यानी कि भारत ने अपनाया है, एक्टिव पैसिव वॉइस बोल सकते हैं आप इसको, और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस भी, ठीक है। डेमोक्रेसी, भारत ने जो है डेमोक्रेसी को अपनाया है। Where the people vote those for who are above 18 years old, वहाँ जहाँ पर लोग जो है वोट कर सकते हैं, वोट डाल सकते हैं, जो ऊपर है 18 इयर्स यानी कि 18 वर्ष की उम्र से जो ऊपर के लोग हैं वहाँ पर वो लोग वोट डाल सकते हैं, ठीक है, वो लोग वोट डालते हैं सिंपली। बट लेकिन these votes do not vary by any caste, ये जो वोट्स हैं वो वेरी नहीं करते हैं। वेरी का मतलब क्या होता है? वेरी का मतलब होता है अलग अलग। ये V A R Y very नहीं है, V A R Y vary है, इसका मतलब होता है अलग अलग होना या फिर डिफरेंट होना। बाय एनी कास्ट, किसी भी जाति द्वारा। People from every caste have equal rights to select their government. People from every caste, people यानी कि लोग, हर एक कास्ट यानी कि हर एक जाति के जो लोग हैं उनके पास में समान अधिकार है टू सिलेक्ट, चुनने का, देयर गवर्नमेंट, उनकी सरकार को चुनने का उनके पास में समान अधिकार है, चाहे वो किसी भी जाति के हैं। डेमोक्रेसी, लोकतंत्र, also called as a rule of the majority. Democracy को साथ ही हम पुकारते हैं या फिर बोलते हैं, कॉल्ड मीन्स होता है पुकारना या बोलना, as a rule of majority, हम उसे नियम के तहत, क्या है मेजोरिटी यानी कि बहुमत का नियम के तहत भी पुकारते हैं या फिर बहुमत का नियम भी पुकारते हैं। मीन्स जहां पर whatever the majority, whatever यानी कि जो भी हो, the majority of people decided, majority यानी कि बहुमत में जब लोग कुछ भी वहां पर निर्णय करते हैं, यानी कि बड़ी से बड़ी संख्या, मेजोरिटी का मतलब क्या होता है, जहां पर भी बड़ी से बड़ी संख्या में जो लोग निर्णय लेते हैं या डिसीजन करते हैं, it has to be followed और implemented. It has to be followed, उसका पालन किया जाना है, ठीक है, उसका पालन किया जाना है और इम्प्लीमेंटेड। इम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है? इम्प्लीमेंट का मतलब होता है जब हम बोलते हैं कि किसी भी चीज़ को अपना लेना है, यानी कि उस कार्य को कर देना है, उसको क्रियान्वयन करना है, यानी कि उस काम को लागू कर देना है, सिंपल वे में कि इसको इम्प्लीमेंट करना है, अब से ये चीज़ें होंगी, उस वे में इम्प्लीमेंट का मतलब होता है कार्यान्वयन करना, ठीक है।
The representative winning with the most. Representative क्या होते हैं? रिप्रेजेंटेटिव यानी कि जो प्रतिनिधित्व हो, करते हैं किसी भी सरकार का या किसी भी पार्टी का, जो प्रतिनिधित्व होते हैं, विनिंग वो जीत कर आते हैं, with the most, with mean साथ में, द मोस्ट, मोस्ट मीन सबसे अधिक, मोस्ट सबसे अधिक, सबसे अधिक वोटों के साथ में जो भी प्रतिनिधि जीत कर आता है, ठीक है, विनिंग यानी कि जीत कर आता है। नंबर ऑफ वोट्स, जो मतों की जो संख्या होती है उनसे जो भी कोई जीत कर आता है, विल हैव द पावर, उसके पास पावर पावर यानी कि शक्ति होगी, विल हैव द पावर, उसके पास में शक्ति होगी। आई होप ये टॉपिक आपको समझ में आया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मोस्टली ये जो टॉपिक है एट्थ और नाइन्थ क्लास के एग्जाम्स के अंदर आता है। अगर आप स्कूल में भी नहीं पढ़ रहे हैं तभी भी ये जो टॉपिक है आपको जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मुझे लगता है आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के जो हमारे थ्री वर्ड्स होने हैं जिनसे आपको सेंटेंस बनाना है, फर्स्ट है Democratic मीन्स लोकतांत्रिक, नेक्स्ट है फॉलो, फॉलो मीन्स अब पालन करना, एंड थर्ड है इक्वल, इक्वल मीन्स होता है समान। इनों तीनों वर्ड्स आपको सेंटेंस बनाना है, कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। आज के जो थ्री वर्ड्स हैं हमारे, फर्स्ट है रिप्रेजेंटेटिव, नेक्स्ट है अडॉप्टेड एंड थर्ड है implement. Representative, adopted, implement. I hope ये टॉपिक और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.